Hello to all our community members, Mission IAS PCS में आपका स्वागत है। We were discussing about the international relation topic and अब तक हम लोगों ने 125 पेजेस कंप्लीट कर लिए हैं। होप यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं रहा होगा। एक्चुअली ये जो आपका रिवीजन सीरीज है मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इसमें वो सारे टॉपिक जो मेंस से रिलेटेड होंगे उसमें आपका रिवीजन भी हो जाएगा और अच्छी पकड़ भी बन जाएगी। That's why we try to discuss the content from basics, ताकि आपके बेसिक्स क्लियर हो जाए इंक्लूडिंग मैप्स। Because map को आपने अगर समझ लिया तो डेफिनेटली उस लोकेशन का सिग्निफिकेंस, उस कंट्री का सिग्निफिकेंस आप आराम से समझ जाओगे। जैसे हमने सेंट्रल एशिया का मैप आपको दिखाया, उसके बाद हमने बताया कि कैसे सेंट्रल एशिया का लोकेशन भारत के लिए महत्वपूर्ण है, because from there we can go to Europe, we can go to other part of Asia, चाहे वो हमारे प्रोडक्ट ही क्यों ना हो, चाहे हम अगर ट्रेड रिलेशंस को एक्सटेंड करना चाहते हैं तो ही क्यों ना हो, है ना। एंड उसके लिए हमें ईरान से एक्सेसिबिलिटी की ज़रूरत थी, that's why हमने पोर्ट वहाँ पर ईरान की मदद से बनवाया, because Pakistan ने हमें कनेक्टिविटी की एक्सेसिबिलिटी नहीं दी थी, ब्लॉक कर दिया था। That's why Iran के माध्यम से हम अफगानिस्तान को एसेस कर पाते हैं या फिर हम सेंट्रल एशिया को भी एसेस करने का प्रयास करते हैं। ठीक है, that's the significance of connectivity. तो इंटरनेशनल रिलेशन में जब भी हम रिलेशंस डिस्कस करते हैं तो एक तो हम स्ट्रेटजिक लिहाज से किसी देश को अहमियत देते हैं या फिर कनेक्टिविटी कैसी है देशों के बीच, उस हिसाब से हमारा रिलेशंस गवर्न होगा। That's why India connectivity को बूस्ट करने का काफ़ी ज़ोरदार प्रयास करता है ताकि हम दूसरे देशों के साथ जुड़ सके। अब दूसरे देशों के साथ जुड़ने का मतलब ये नहीं कि सिर्फ हम पीपल टू पीपल एक्सचेंज होगा, बहुत सारी चीज़ें हमारी कंपनी वहाँ जा सकती है, इन्वेस्ट कर सकती है, या फिर हमारे प्रोडक्ट्स डिफरेंट कंट्रीज़ में जा सकते हैं और वहाँ पर वो अपना मार्केट बनाएंगे और भारत के एक्सपोर्ट में कंट्रीब्यूट करेंगे, भारत की मैन्युफैक्चरिंग बेस मजबूत करेंगे। तो ये सब बेनिफिट्स होता है। एंड जब हमने ग्लोबलाइजेशन के साथ शुरुआत की ही है तो इन सब पर फोकस होना ज़रूरी होता है ताकि हम भी ग्लोबलाइजेशन के वर्ल्ड में लीड कर सके। ठीक है, तो ये सब बातें, तो ये हमने बेसिक्स आपको बताया। तो आज हम INDIA -NORDIC SUMMIT के बारे में डिस्कस करेंगे और यहाँ पर भी हम सबसे पहले बेसिक्स को ही कवर कर लेंगे। बेसिक्स में आपका जो नॉर्डिक कंट्रीज़ हैं उसके बारे में हम जानेंगे। बिकॉज आपको ही पता है कि नॉर्डिक कंट्रीज़ में पाँच देश आते हैं, ठीक है, मैप में हम डिस्कस करेंगे। और ये जो पाँच देश हैं आपको पता होना चाहिए, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के लिहाज से बात करो या फिर सोशल इंडिकेटर्स लाइक लिटरेसी या फिर आपका इनकम या फिर हेल्थ स्टेटस या फिर टेक्नोलॉजी या फिर green energy, clean energy, innovation, इन सब के मामले में काफ़ी ज़्यादा अग्रणीय है। तो दैट्स वाई अगर हम इनके साथ रिलेशंस अच्छे कर पाते हैं तो यहाँ की इनोवेशन, यहाँ की टेक्नोलॉजी INDIA भी आ सकेगी और INDIA भी क्लाइमेट चेंज के मुद्दे को या फिर वाटर क्राइसिस के मुद्दे को अच्छे से डील कर सकेगा एंड हम सस्टेनेबल वर्ल्ड की तरफ आगे बढ़ सकेंगे, ठीक है। क्योंकि ये सब जो कंट्रीज हैं काफ़ी ज़्यादा वेल एडवांस कंट्रीज में गिने जाते हैं और डेमोक्रेसी के लिहाज से भी यहाँ पर आपको ही पता होगा, democracy, women rights, human rights protections यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये बेसिक्स मैंने आपको डिस्कस किया। Let's move to the map first. तो मैप में हम सबसे पहले नॉर्डिक कंट्रीज की बात करेंगे। नॉर्डिक कंट्रीज में देखो पांच देश आते हैं। पांच देश कौन-कौन से हैं? नॉर्वे, यहाँ पर आप ध्यान से देखते रहना, मैं क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पर। नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, डेनमार्क और Iceland. It is not Ireland, Ireland आपका इधर है, ठीक है, इट इज आइसलैंड। तो कौन से पांच देश हो गए? Iceland, Denmark, Norway, Sweden, Finland, ठीक है। और फिनलैंड आपका यहाँ तक स्प्रेडेड है। और एक बात और हमें बताओ, क्या आप गल्फ ऑफ बोथनिया को देख पा रहे हो मैप में? अगर देख पा रहे हो तो बताओ किन दो देशों के बीच में है। यस, आपने सही पकड़ा है, स्वीडन एंड फिनलैंड। यहाँ पर है आपका gulf of Bothnia Sweden and Finland के बीच में। उसके बाद क्या आपने बाल्टिक स्टेट्स का नाम सुना है? जरूर सुना होगा, प्रीलिम्स का जब आप रिवीजन करते होगे तो बाल्टिक स्टेट्स के नाम जरूर सुनेंगे। तो वो कौन से तीन देश हैं जो बाल्टिक स्टेट्स में आते हैं? बिल्कुल आसान है, इस्टोनिया, लथीवा, लिथुआनिया। यहाँ पर आप देखो, ये जो आप देख रहे हो इस्टोनिया है, ये लतीवा है और लिथुआनिया है, ठीक है। और ये तीनों बाल्टिक सी को बॉर्डर करते हैं। तो हमेशा याद रखना बाल्टिक सी, क्योंकि यूपीएससी वाटर बॉडीज को ज़्यादा अहमियत देता है प्रीलिम्स में क्वेश्चन जब भी पूछी जाती है as compare to the countries border sharing, ठीक है। तो ये जो बाल्टिक सी है या फिर गल्फ ऑफ बोथनिया है, इन सब के बारे में पता होना चाहिए। नॉर्थ सी, इनके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। ये फरो आइलैंड है, अटलांटिक में शेटलैंड आइलैंड है, इन सब के बारे में पता होना चाहिए कहाँ पर है, क्योंकि ये एक दो सालों में चर्चा में रही है, ठीक है। तो ये हमने आपको बेसिक बता दिया। बाल्टिक कंट्रीज के बारे में भी मैंने आपको बता दिया। ये सब आपका काम है कि बाल्टिक सी से कौन कौन से देश बॉर्डर करते हैं, गल्फ ऑफ बोथनिया से कौन कौन से बॉर्डर करते हैं, इन सब के बारे में आपको जानकारी हो, ठीक है। और इसके साथ साथ अदर जो वाटर बॉडीज आप सुनते हो, ब्लैक सी हो गया, क्योंकि ब्लैक सी काफ़ी ज़्यादा न्यूज में रहता है because of the Russia Ukraine war, तो इन सब पर आपकी पकड़ होनी चाहिए। एंड ये जो आपका वेस्ट एशिया में बहुत सारे वाटर बॉडीज हैं like Persian Gulf, Red Sea, ये सब यूपीएससी के फेमस पूछे जाने वाले रिपीटेटिव क्वेश्चन है, ठीक है। तो इन सबको भी इग्नोर नहीं किया जाना है आपको। तो hope you understood from here the basics कि कौन कौन से देश आते हैं। और यहाँ पर देख लो, आपने आर्कटिक काउंसिल के बारे में भी सुना होगा, ठीक है। अब आप हमें बताओ आर्कटिक काउंसिल में कौन कौन से देश आ जाते हैं, और आपको आंसर तो पता ही होगा, लेकिन आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि आर्कटिक काउंसिल में कौन कौन से देश आते हैं और बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है आर्कटिक काउंसिल का, क्यों आर्कटिक काउंसिल क्रिएट की गई थी, ठीक है। तो ये सब है। और यहाँ पर देख सकते हो बैरेंट्स सी है, तो बैरेंट्स सी आपका कोई सदर्न हेमिस्फीयर में नहीं है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ही है, और ये सब आर्कटिक ओशन के ही पार्ट है, बैरेंट्स सी हो गया आपका, ठीक है। तो यहाँ तक हमने डिस्कस किया। Now let's move to the PDF. तो हमने बेसिक्स आपको बताया कि जब हम नॉर्डिक देशों की बात करते हैं तो काफ़ी well advance, well developed, technologically very fast and climate change के मुद्दे को ये सब काफ़ी ज़्यादा सीरियस भी लेते हैं, एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट के मामले में ये सब काफ़ी ज़्यादा अपने तरफ से जो भी होता है इनिशिएटिव्स, तो वो सब ये करते हैं, ठीक है। तो हमें भी इनसे बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिल सकती है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर्स देखने को मिल सकता है अगर हम रिलेशंस कोऑपरेशंस अच्छे कर पाते हैं तो। तो दैट्स वाई आप देख सकते हो INDIA -NORDIC SUMMIT, हम डायरेक्टली इस समिट के ही बारे में डिस्कस करेंगे। हालांकि डायरेक्टली मेंस में एज सच क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन एज ए रेफरेंस मैंने आपको बता दिया इसकी अहमियत, तो आप रेफरेंस के रूप में भी इसे यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ये जो आपका INDIA -NORDIC SUMMIT है, फॉर द फर्स्ट टाइम ये 2018 में हुआ था स्टॉकहोम में। स्टॉकहोम किसकी कैपिटल है ये भी आप हमें बताइए, ठीक है। एंड आफ्टर दिस समिट जो आपका सेकेंड ये समिट हुआ है 2022 में, ठीक है। तो किन किन मुद्दे पर बातें या सहमति बनती हुई दिखी। तो एक तो मल्टीलेटरल कॉपरेशंस की बात कही गई in the post pandemic economic recovery, और ये भी आप सुनते होंगे कि जो भी देशों के साथ आफ्टर कोविड नाइन्टीन हम बायलैटरल मीटिंग करते हैं या फिर फोरम्स में शामिल होते हैं, तो ये तो पोस्ट पेंडेमिक इकोनॉमिक रिकवरी है ना, ये मुद्दा जरूर रहता है। अलॉन्ग विद भारत किन किन मुद्दे पर चर्चा करता है, एक तो क्लाइमेट चेंज पर ज़रूर करता है, तो ये सब मुद्दे होंगे जब भी हम ये सब फोरम ऑर्गेनाइज करते हैं या समिट ऑर्गेनाइज करते हैं। Along with sustainable development, innovation, digitization, green clean growth, ये सब है। तो कुछ हाईलाइट्स बोले इस समिट के, तो एक तो इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी को स्थापित किया जाए, और साथ ही साथ इसमें ये बात भी बोली गई है कि यूक्रेन में जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है इसको सॉर्ट आउट किया जाए, तभी तो पीस एंड सिक्योरिटी आएगी। पहली बात तो ये हो गया। और मल्टीलेटरल कॉपरेशंस की बात भी बोली गई। ग्रीन ट्रांजिशंस, अब ग्रीन ट्रांजिशंस आप सोचो एग्रीकल्चर में भी ग्रीन ट्रांजिशन हो सकता है, इंडस्ट्री में भी ग्रीन ट्रांजिशन हो सकता है, और जो आपके अन्य सेक्टर्स है, फाइनेंशियल सेक्टर्स है, उसमें भी तो ग्रीन ट्रांजिशन हो सकता है। जैसे बैंक सब है जो भी है, अब वहाँ पर भी तो बिजली खर्च होती है, तो वहाँ पर भी हम ग्रीन सोर्स ऑफ एनर्जी को ला दे तो फिर बहुत सारी जो आपके एनर्जी जो फॉसिल फ्यूल से सप्लाई होती है वो कहीं ना कहीं कम हो सकेगा और हम जीएचजी इमिशंस को कंट्रोल करने में समर्थवान होंगे, है ना। तो ये सब बातें हैं। और क्लाइमेट चेंज पर तो कॉपरेशंस होगी ही है। और उसके बाद ब्लू इकोनॉमी, ब्लू इकोनॉमी पर भारत ने शुरुआती दौर से उतना ज़्यादा फोकस नहीं किया था। भारत ने बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग या फिर आपका एग्रीकल्चर, इन सब पर फोकस किया। ब्लू इकोनॉमी का मतलब क्या हुआ, जैसे INDIA की अगर हम बात करें तो INDIA का लगभग सात हज़ार किलोमीटर का लंबा कोस्ट लाइन है। अब कोस्ट लाइन जो है, अब कोस्ट लाइन को सिर्फ आप कोस्ट लाइन मत समझिए, it is a resources in itself, है ना। फिशरीज ले लो, ठीक है, मिनरल एक्सट्रैक्शन ले लो, पॉलीमेटालिक नोड्यूल्स ले लो, या फिर आपका यहाँ से जो टाइडल एनर्जी बन सकते हैं, या फिर कोरल्स ले लो, या फिर आपका सी फूड फार्मिंग ले लो, ठीक है। तो ये सब भी आप समझो कि काफ़ी पोटेंशियल सेक्टर है और भारत ने लंबे समय से इन सब क्षेत्रों पर ध्यान नहीं दिया, यानी कि ब्लू इकोनॉमी के क्षेत्रों पर ध्यान नहीं दिया। लेकिन अब जो है ब्लू इकोनॉमी पर भी काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, इंक्लूडिंग आप देख सकते हो पोर्ट कनेक्टिविटी इंश्योर की जा रही है, सागरमाला, भारतमाला, ये सब जो कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है, ठीक है। और साथ ही साथ सिक्योरिटी को भी मजबूत करने के लिए आपका नेवल कमांड, मैरीटाइम एक्सरसाइज, ये सब भी बूस्ट किए जा रहे हैं। ये सब सिग्निफाई करता है INDIA's ग्रोइंग interest in the blue economy, ठीक है। और ये सब भी जो देश है ये भी इन सब फील्ड में पहले से ही महारत हासिल कर रखे, तो यहाँ से हमें बहुत सारी चीज़ें या कॉपरेशंस देखने को मिलेगी, along with innovation and digitization, ठीक है। तो इनोवेशन और डिजिटाइजेशन पर भी फोकस की बात की गई है। तो अगर हम बात करें कुछ पॉइंट्स की चर्चा करें तो मल्टीलेटरल एंड इंटरनेशनल कॉपरेशन में क्या बोला गया है कि जो प्रेसिंग चैलेंजेज है, ग्लोबल प्रेसिंग चैलेंजेज, जैसे आपका climate change, COVID nineteen pandemic, biodiversity loss, ये भी एक काफ़ी बड़ा चैलेंज है आज के समय में, बिकॉज इस प्रकार से रियल इस्टेट सेक्टर डेवलप हो रही है, है ना, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, ज़मीनें कम पड़ जा रही हैं, जो भी आपके बायोडाइवर्सिटी वाले एरियाज हैं, तो इन सब पर भी कॉपरेशन किया जाए। साथ ही साथ फूड एंड एनर्जी इनसिक्योरिटी को भी डील किया जाए अक्रॉस द वर्ल्ड, और इसके लिए इंटरनेशनल कॉपरेशन की बात की गई है, along with rule based international order and multilateral institution में रिफॉर्म्स। ये ध्यान रखना, जब भी हम वर्ल्ड के साथ कनेक्ट होते हैं तो बेसिकली अगर ग्लोबलाइजेशन को सही तरीके से परफॉर्म करना है तो जाहिर सी बात है भाई साहब डोमिनेशन नहीं चलेगा ना कि भाई साहब एक कंट्री पूरा डोमिनेट करे, वही पूरा नियम कानून बनाए, वही पूरा वर्ल्ड का क्या गाइडलाइंस हो, गवर्नेंस हो डिसाइड करे, ये तो नहीं होगा। तो रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर यानी कि जो भी कंट्रीज हैं सबका कंट्रीब्यूशन हो towards the rule based international order, and that's why multilateral institution में रिफॉर्म्स की बात की जाती है। मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशंस यानी कि जैसे यूनाइटेड नेशन की ही बात कर लो, ठीक है, तो ये सब जो ऑर्गेनाइजेशन है 1946 से बने आफ्टर वर्ल्ड वार टू, तो उसके बाद से कोई रिफॉर्म्स हुआ नहीं, लेकिन नए नए देश बनते चले गए और बहुत सारे देश जो है काफ़ी तरक्की किए, लाइक INDIA की ही बात कर लो तो INDIA को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जगह नहीं देना या फिर वीटो पावर सिर्फ पाँच देशों के हाथ में होना, तो it is very dangerous for the current world scenario, because आज जो इकोनॉमिक ग्रेविटी है वो यूरोप से शिफ्ट होकर, यूएसए से शिफ्ट होकर एशिया की तरफ आ रही है। जैसे आप चाइना की राइजिंग देख सकते हो, INDIA भी राइज कर रहा है। तो 2023 में हम 1946 के फिलोसफी वाले इंस्टीट्यूशन के आधार पर नहीं चल सकते। That's why we need reform, है ना। तो जो इंस्टीट्यूशंस हो वो ट्रांसपेरेंट हो, अकाउंटेबल ऑफ डब्ल्यू एच ओ की अकाउंटेबिलिटी कितनी है आप देख ही रहे हो, है ना। लगभग जो भी इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उसकी इफिकसी शून्य के बराबर है। यूँ कह सकते हो कि कोई भी अगर डिसीजन दिया भी जाता है तो जो पावरफुल नेशंस है उससे एक्सेप्ट नहीं करना चाहते, ठीक है। तो ये सब बातें हैं। तो फर्स्ट था कौन है, developing and under developed countries. अभी देख लो यूक्रेन कन्फ्लिक्ट हुआ, no any multilateral institutions are able to sort out that issue. फिर आपका कोविड नाइन्टीन है ना, जो आपका वैक्सीन नेशनलिज्म का दौर चला था एक समय में कि भाई साहब जो पैसे वाले कंट्रीज है वो वैक्सीन होर्डिंग कर रहे हैं, तो ऐसे में जो गरीब देश है उनको वैक्सीन नहीं मिल पा रही है, तो इसके ऊपर भी उतना कोई काम नहीं चल सका, ठीक है। क्लाइमेट चेंज की ही मुद्दे को देख लो, डेवलप कंट्रीज वादा करते हैं कि हम डेवलपिंग कंट्रीज को फंड देंगे, लेकिन वो फंड अभी भी नहीं दी जा रही है जो आपका पेरिस एग्रीमेंट में वादा किया गया था, है ना। अभी फिर से कोप ट्वेंटी सिक्स, कोप ट्वेंटी सेवन में ये फंड देने की बात की गई है, लेकिन अभी भी फंड नहीं दी गई है। ये सब बातें हैं। एंड डब्ल्यू टी ओ में देख लो, डब्ल्यू टी ओ में भी रिफॉर्म की ज़रूरत है, है ना। वो सब बातें हैं। दैट्स वाई मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन का रिफॉर्म होना ज़रूरी है और ये एक सेपरेट टॉपिक है, we will discuss when the right time will come. उसके बाद देख लो climate change and to protect the natural environment, ये सब जो देश हैं नॉर्डिक कंट्रीज, ये सब काफ़ी ज़्यादा कंसर्न्ड हैं क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पर। INDIA भी कंसर्न है, INDIA भी बहुत सारे स्टेप ले रहा है क्लाइमेट चेंज के मुद्दे को डील करने के लिए, जैसे आपका पंच अमृत हो गया, लाइफ हो गया, है ना, लाइफ स्टाइल फॉर इन्वायरमेंट, ठीक है। उसके बाद one sun one world one grid ले लो आप, है ना। उसके बाद टाइडल एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी का जो शेयर है वो बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि INDIA प्रयास नहीं कर रहा है, ई व्हीकल्स ले लो, आज मार्केट में सिर्फ ई व्हीकल्स आपको मेजोरिटी नज़र आएंगे, ठीक है। उसके बाद भारत स्टेज नॉर्म्स ले लो, तो भारत भी काफ़ी हद तक प्रयास कर रहा है, ठीक है। लेकिन क्लाइमेट चेंज का मुद्दा सिर्फ एक देश से सॉल्व नहीं होगा, there needs the contribution of all the countries, तभी जाके ये मुद्दे सॉर्ट आउट हो सकेंगे। बिकॉज सिर्फ एक देश ने इमिशन कंट्रोल कर दिया, बाकी ने नहीं किया, तो इससे आपका इमिशन ख़त्म थोड़ी ना हो जाएगा, है ना। ये सब जो ग्लोबल मुद्दे हैं उसको ग्लोबल कम्युनिटी मिलकर ही सॉर्ट आउट कर सकते हैं, सिंगल कंट्री सॉर्ट आउट नहीं करेंगे। दैट्स वाई इन सब मुद्दे पर कॉपरेशन बनाने ज़रूरी होते हैं, है ना। जैसे इतने सारे ऑर्गेनाइजेशन देखते हो, U N F triple C, U N C C D, है ना, क्योटो प्रोटोकॉल, वियना कन्वेंशन, क्यों? बिकॉज ये सब ग्लोबल मुद्दे हैं। जब तक ग्लोबल कम्युनिटी को एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर नहीं लाया जाएगा, that concern will not be sorted out. ये सब बातें हैं। उसके बाद ब्लू इकोनॉमी के बारे में हमने आपको बता ही दिया है कि ब्लू इकोनॉमी पर भी फोकस किया जाएगा और ब्लू इकोनॉमी से इकोनॉमिक ग्रोथ, नए नए jobs, improved nutrition, food security.
इन सब पर भी काम बढ़ेगा, ठीक है। And innovation and digital initiatives, तो इनोवेशन एंड डिजिटल इनिशिएटिव्स में वही बात है कि इनोवेशन को प्रमोट किया जाएगा। और जो ये जो समिट है इसने INDIA के जो कमिटमेंट है, गवर्नमेंट के जो कमिटमेंट है इनोवेशन और डिजिटल इनिशिएटिव लाने का, like make in India, digital India, इन सबको सराहना भी की है। और साथ ही साथ green technology and energy transition पर भी जोर दिया है। अब ये एनर्जी नहीं, इंडस्ट्री ट्रांजिशन, इंडस्ट्री ट्रांजिशन कहा जाता है कि जो इंडस्ट्री है ना वो सेकेंड मोस्ट कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है to the increasing climatic temperature, क्योंकि ये सब जो इंडस्ट्रीज हैं ये पॉल्यूटिंग काफ़ी ज़्यादा है और साथ ही साथ ग्रीन हाउस गैस एमिशन काफ़ी ज़्यादा करते हैं। तो इनको ट्रांजिट करना ज़रूरी है बिकॉज ये सब इंडस्ट्रीज हैं तो इनको एनर्जी चाहिए होती है। अब एनर्जी फॉसिलिफेरस बेस्ड होगी तो जाहिर सी बात है एमिशन भी होगा। तो या तो आप उस जीएचजी को बाहर एटमॉस्फेयर में निकलने ही नहीं दो, तो उसके लिए आप नई नई टेक्नोलॉजी लाओ, या फिर ये जिस एनर्जी से चलते हैं, let's say fossil fuel based energy से चलते हैं, ठीक है, तो इस एनर्जी को ही ट्रांजिट करवा दो, रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल हो जाए, सोलर एनर्जी का इस्तेमाल हो जाए, या फिर हाइड्रोजन एनर्जी का इस्तेमाल हो जाए, ठीक है, जो नॉन पोल्यूटिंग हो। तो इससे भी हमारे जो क्लाइमेट चेंज को कर्ब करने का या फिर ग्लोबल टेम्परेचर राइज करने का जो टारगेट है वो फुलफिल हो सकेगा। अदरवाइज सिर्फ टारगेट ही रह जाएंगे, तो target will not be achievable अगर ऐसा ही चलता रहा तो, है ना। आपको भी पता होगा कि जो भी हमने टारगेट सेट की है U N F triple C के तहत, है ना, उस टारगेट को तो हमने ब्रीच ही कर दिया है। और जिस प्रकार का आजकल रिपोर्ट आता है वेरियस इंस्टीट्यूशन की तरफ से कि अगर ऐसा ही ट्रेंड चलता रहा तो 1.5 डिग्री क्या, हम 2 डिग्री आराम से क्रॉस कर जाएंगे, 2 डिग्री राइज आराम से क्रॉस कर जाएंगे, ठीक है। उसके बाद cooperation in the Arctic on polar research, because ये सब आर्कटिक से बॉर्डर करते हैं तो जाहिर सी बात है आर्कटिक के क्षेत्र में polar research, climate and environmental issue पर भी कॉपरेशन बनेगी। एंड बायलैटरल मीट्स, यानी कि दोनों देश जो 5 कंट्रीज है ना, इन सभी देशों के साथ बायलैटरल मीटिंग भी हुई है। तो बायलैटरल मीटिंग में किन किन बातों पर चर्चा हुई है तो ये सब देखते हैं, ठीक है। एक एक दो दो पॉइंट बस याद रखो, काफ़ी है, ज़्यादातर डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर हम INDIA और डेनमार्क की बात करें तो डेनमार्क का लोकेशन कहाँ पर है, मैंने आपको बताया, वेयर इज डेनमार्क, हियर, ठीक है, यहाँ पर आपका डेनमार्क है।
तो डेनमार्क के साथ क्या बातें हुई है? तो पहली बात तो वॉर जो यूक्रेन में चल रहा है उस पर डिस्कशन हुआ था। और हाँ, India European Union free trade deal जो कि अभी न्यूज़पेपर में काफ़ी ज़्यादा रहती है, है ना। ये बोला जा रहा है कि भाई साहब ये प्रयास चल रहे हैं फ्री ट्रेड डील के, लेकिन आपको भी पता होना चाहिए कि ये सब ट्रेड डील है, है ना। तो थोड़ा सा समय लगता है ट्रेड डील को कंप्लीट होने में, बिकॉज बहुत सारे मुद्दे पर सहमति बनती है, नहीं सहमति बनती है, फिर से डिबेट होता है, फिर से डेलिब्रेशंस होती है, है ना। और तब दोनों में जब जाके सहमति बनती है तब जाके ये ट्रेड डील होता है। तो इसको फास्ट ट्रैक करने का भी प्रयास चल रहा है, ये न्यूज़पेपर में आप पढ़ भी रहे होगे, बार बार ये आ रही है। साथ ही साथ ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को स्ट्रेंथन करने की बात की गई है, यानी कि green hydrogen, renewable energy, waste water management और इन सब की तकनीक इन सब देशों के पास अच्छी खासी है, ठीक है। इंडिया और नॉर्वे के बीच क्या डिस्कशन हुआ है, मतलब नॉर्वे के बीच, तो ब्लू इकोनॉमी में कॉपरेशन, रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में cooperation, green hydrogen, solar wind projects. आप देखो किन किन फील्ड में कॉपरेशन, वही फील्ड जो ये जो नॉर्डिक कंट्रीज है जिसमें वेल एडवांस है, है ना। वाटर मैनेजमेंट ले लो, रेन वाटर हार्वेस्टिंग ले लो। अब भारत में ही देख लो, लगभग आपका मानसून सीजन में सेवेंटी परसेंट रेनफॉल हो जाती है, है ना। लेकिन हम उसे कंजर्व भी कितना कर पाते हैं, हार्वेस्ट ही कितना कर पाते हैं, बिल्कुल कम। अगर हार्वेस्ट कर जाए तो फिर हमारी जो वाटर क्राइसिस की समस्या है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। बिकॉज ऐसा नहीं है कि वाटर क्राइसिस इसलिए बिकॉज वाटर की प्रेजेंस हमारे देश में नहीं है, वाटर अच्छी मात्रा में उपलब्ध हो जाती है बट उसे हार्वेस्ट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो क्या कोई तकनीक है इन देशों के पास जो हमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग में मदद करवा सके, तो सब बातें हैं। तो ये हमने देखा। उसके बाद देख सकते हो Indian PM asserted that Norway is a key pillar of India's recently announced Arctic policy, बिल्कुल सही, ठीक है। एंड इंडिया और स्वीडन के बीच क्या बातें हुई हैं तो देख सकते हो। पहली बात तो ये कि दोनों देश ने मिलकर लीड आईटी इनिशिएटिव लॉन्च किया था। अब प्रीलिम्स के लिए ये ध्यान रखना कि लीड आईटी इनिशिएटिव क्या है। तो जब हम लीड आईटी इनिशिएटिव की बात करते हैं तो जो भी इंडस्ट्रीज हैं जो फॉसिल फ्यूल बेस्ड है, जो ग्रीन हाउस इमिशंस करते हैं, है ना, उसको ट्रांजिट करवाया जाए to the low carbon based industry, यानी कि उन इंडस्ट्री से इमिशन ना हो। और ये इसे करने में अगर हम सफलता हासिल कर लेते हैं तो डेफिनेटली हम ग्रीन हाउस गैस इमिशंस को एटमॉस्फेयर में रिलीज होने से रोक सकेंगे, ठीक है। तो लीड आईटी नाम से पता चल रहा है, leadership group on industry transition, ठीक है। और इसे लॉन्च की गई थी 2019 में at the UN climate summit to help guide the world's heaviest green house gas emitting industry towards low carbon economy. वही बात हो गई, सिंपल आपको वन लाइन में याद रखनी। लीड आईटी मतलब क्या कि जो भी आपके फॉसिल फ्यूल बेस्ड इंडस्ट्रीज है उनको क्लीन एनर्जी बेस्ड बनाना है, है ना। INDIA आइसलैंड में क्या बातें हुई, तो दोनों देश ने किस प्रकार से इकोनॉमिक कॉपरेशन को बूस्ट किया जाए दोनों के बीच, इन सब पर चर्चा हुआ। जियोथर्मल एनर्जी के सेक्टर में cooperation, blue economy, Arctic, renewable energy, fisheries, इन सब सेक्टर पर देखने को मिला। उसके बाद discussions also took place on expediting the India European free trade association, तो ये तो बात वही हो गई। उसके बाद INDIA और फिनलैंड के बीच में क्या बातें हुई, तो दोनों के बीच कॉपरेशन को एक्सपेंड करने की बात की गई in the emerging technology like artificial intelligence, quantum computing. Quantum computing को लेकर क्यूबिट्स आपने सुना होगा, प्रीलिम्स में क्वेश्चन भी आया है, तो क्यूबिट्स क्या है इसके बारे में आप हमें बताओ कमेंट सेक्शन में, ठीक है। And future mobile technology, clean technology, smart grids, ठीक है। और साथ ही साथ इंडियन पीएम ने जो भी आपके फिनलैंड की कंपनीज है उसको इनवाइट किया कि मैं सब इंडियन कंपनीज के साथ पार्टनर करिए, फिर INDIA में इन्वेस्ट करिए और भारत में जो इनॉर्मस अपॉर्चुनिटीज हैं इंडस्ट्रीज की, है ना, मार्केट की, क्योंकि भारत आप समझो 140 करोड़ पॉपुलेशन का देश है, तो इनफ मार्केट अपॉर्चुनिटी है। एज वेल एज अगर वहाँ की इंडस्ट्री INDIA में आती है तो उनको चीप लेबर एंड बहुत सारे इंसेंटिव जो गवर्नमेंट के हैं वो सब मिलेंगे और काफ़ी प्रॉफिटेबल हो सकता है। और भारत में भी इसके कारण जॉब्स, एम्प्लॉयमेंट्स जो भी है, इनोवेशन सब डेवलप होगा, सब ग्रो होगा, है ना। तो दोनों के लिए बेनिफिट होगा, विन विन सिचुएशन जिसको कहते हैं। तो यहाँ तक हमने डिस्कस किया। Hope you understood the basics as well as जो रिलेशन इन सब के बीच INDIA का रहा है, ठीक है। एंड नेक्स्ट लेक्चर सीरीज में we will start from a fresh topic, effect of policies on India's interest. और इस पर आप देख लो लगभग बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। Effect of policies on India's interest मतलब समझते हो, जैसे अमेरिका ने कोई पॉलिसी लिया है ना, कोई एक्शन लिया, जैसे ईरान पर उसने सैंक्शन ही लगा दिया, ठीक है, तो उसके कारण INDIA पर क्या इम्पैक्ट होगा, तो INDIA पर इम्पैक्ट हुआ कि नहीं हुआ। जो हम ऑयल इंपोर्ट करते थे ईरान से, वो इम्पोर्ट होना बंद हो गया, है ना। साथ ही साथ अभी आप देख लो जो रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है उसका इम्पैक्ट INDIA पर या फिर वर्ल्ड पर क्या हो रहा है, वीट के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, या फिर जो आपके नेचुरल गैस के प्राइसेस देख लो, वो भी आपका काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इसका इफेक्ट INDIA में भी आपको देखने को मिल रहा है। अलॉन्ग विथ ग्लोबल लेवल पर यूँ कह सकते हो कि भारत को अपनी न्यूट्रल पॉलिसी रखने में भी दिक्कत हो जाती है, क्योंकि इस प्रकार के सिनेरियो में भारत किसका साथ दे, क्या यूएस का साथ दे, क्या रशिया का साथ दे, ये सब एक डिलेमा जैसी सिचुएशन बन जाती है। तो ये सब जो भी आपके ग्लोबल लेवल पर पॉलिसीज या फिर घटनाएँ घट रही है, हमें भारत को सेंट्रल एंगल में लेकर सोचना पड़ता है ताकि हम आंसर्स निकाल सके, है ना। जैसे डब्ल्यूटीओ में कुछ रिफॉर्म्स की बात हो रही है, है ना, डब्ल्यूटीओ ने कोई डिसीजन सुनाया, ठीक है, तो उन सब का प्रभाव INDIA पर क्या होगा, इस एंगल से हमें देखने को मिलता है। जैसे ये भी बोला जाता है, जैसे बी आर आई पर भी क्वेश्चन आ गया था, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, तो इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है INDIA पर, है ना। जैसे यहाँ पर देख लो, China is using its economic relation and positive trade surplus as a tool to develop military power status in India Asia. तो क्या इम्पैक्ट हो सकता है INDIA के ऊपर, ये सब बातें हैं। एंड और भी बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाते हैं। जैसे देखो, ये जो आपका डब्ल्यूटीओ के ऊपर भी क्वेश्चन आ गया, ठीक है, जो दोहा राउंड ऑफ नेगोशिएशंस हुई थी, तो INDIA का क्या पर्सपेक्टिव रहा, उन सब पर भी क्वेश्चंस है। फिर क्रॉस बॉर्डर टेररिस्ट अटैक भारत में बढ़ रहे हैं एंड पाकिस्तान का इंटरफेरेंस जो इसमें देखने को मिलता है, तो सार्क के फ्यूचर के लिए ठीक नहीं होगा। सार्क जो है अब देख ही लो ना, सार्क तो अपना रेलेवेंस ही खो बैठा है। तो ये सब बातें हैं। एंड फिर देखो लेटेस्ट आपका critically examine the role of WHO in providing the global health security during COVID nineteen. तो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म किया गया था डब्ल्यू एच ओ का कि भाई साहब इसका कोई अपना सोर्स ऑफ फंडिंग नहीं है, वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन ज़्यादा होते हैं, इसलिए ये सही से वर्क नहीं करता, साथ ही साथ इनके डिसीजंस लोग या फिर कंट्रीज मानते नहीं हैं। इनफैक्ट क्या कि कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन को उन्होंने टैकल नहीं कर पाया। तो ये सब बातें हैं। जैसे देख लो, फिर एक और आया Indo US defence deals over the Indo Russian defence deal, क्या सिग्निफिकेंस है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मैंने इसका एनालिसिस ऑलरेडी आपको फर्स्ट लेक्चर जब मैंने इंटरनेशनल रिलेशन की शुरुआत की थी तो तभी बता दिया था, तो आराम से आप उसको देख लो, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। उसके बाद we will discuss, uh, some policy initiatives.
जो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा था, ई डिप्लोमेसी क्या है, ये बेनिफिट्स क्या होगा, ठीक है, कंसर्न्स क्या है, वे फॉरवर्ड क्या है, मिनी लेटरलिज्म का काफ़ी ज़्यादा स्कोप चल रहा है, है ना। मिनी लेटरलिज्म में मैंने आपको बताया भी था कि कुछ लाइक माइंडेड कंट्रीज कुछ ही एक साथ आएंगे और ग्रुपिंग बनाएंगे और अपने बीच कॉपरेशन प्रमोट करेंगे, जो भी है। तो एडवांस एडवांटेज क्या है, कंसर्न्स क्या है, वे फॉरवर्ड क्या है, ठीक है। और वैक्सीन डिप्लोमेसी, भारत ने जो वैक्सीन डिलीवरी या वैक्सीन सप्लाई करने का काम किया टू द नीडी कंट्रीज, है ना, आपने देखा भी होगा बहुत सारे प्रोग्राम्स भी चलाए गए थे, तो इससे भारत की सॉफ्ट पावर मजबूत होती है, है ना। तो पॉजिटिव्स क्या है, कंसर्न्स क्या है, वे फॉरवर्ड देखेंगे, ठीक है। उसके बाद सप्लाई चेन रेजिलियंस इनिशिएटिव, इस पर मैंने चर्चा भी की थी, we will discuss all that. And geopolitics of technology, technology में भी जियो पॉलिटिक्स का खेल खेला जाता है, है ना। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जियो पॉलिटिक्स के पर्पस के लिए भी किया जाता है, वो सब भी हम देखेंगे, काफ़ी इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण है क्योंकि टेक्नोलॉजी एक इवॉल्विंग सेक्टर होता है, है ना। तो आज के लिए इतना ही, will meet from the next class. Thank you, thank you very much.